हेलो दोस्तों, कैसे हैं हम सब? मेरा नाम दीपक है और मैं आप सब का स्वाद करता हूँ मेरे चैनल आपका HR कंसल्टन में दोस्तों, अज का जो वीडियो है, होगी ओफलेटर से रिलेटेड है और आज की वीडियो में हम लोग जानेंगे कि अगर आपके पास मल्टिपल जॉब आफर्स हैं या मल्टिपल आफर लेटर्स हैं, तो उस सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए? उस सिचुएशन में आपको कौन सी डेस्ट कंपनी जोइन करने चाहिए? तो आज हम लोग इसी के बारे में बात करेंगे, बहुत सारे लोगों के पास मल्टिपल आफर लेटर्स आते हैं फिर उसके बाद जो है, लोग कन्फ्यूज हो जाते हैं कि अरे यार मेरे पस तिन चार आफर लेटर हैं अब मैं कौन सी कमटी जोइन करूँ, तो आज हम उसी चीज को पर डिस्कुस करेंगे और जानेंगे किस बेसिस पर आपको चीजे आगे लेके जानी है और कौन सा बेस्ट आफर लेटर आपको चूज करना है, तो चली सुरू करता है दोस्ते तो यहां पर मैंने बताया है tips to handle multiple offer letters तो मैंने 5 tips दी हैं जिसमें आपको मैं बताऊँगा कैसे आपको offer letter handle करना है सबसे पहला है fact check, अब fact check का क्या मतलब होता है जब भी आपके पास कोई offer letter आता है मैंने आपको जैसे पुरानी वीडियो भी बताया है कि कैसे आपको offer letter evaluate करना है तो आप पूरा का पूरा evaluate करें ठीक है, अच्छे से offer letter को evaluate करने सारे fact checks बराबर से करें आप fact check करने के लिए आपको क्या करना है आपको glass door की website है उसमें जाके आप fact check कर सकते हैं कंपनी के बारे में कंपनी के office कितने है कितने branches है कहां कहां पे कहां कहां पे इनके offices situated है कौन कौन सी country में यो operate करते हैं उससे आपको जो है basic idea मिल जाएगा ठीक है आप LinkedIn में जा सकते हैं LinkedIn में भी बहुत सारा information जो है पूरी तरह से टलाग होता है उसको भी आप अच्छे से पढ़ सकते हैं बाकी information जो आपको रहेगी वो आपको मिल जाएगी company का जो profile है उसमें जाएगी आप outer space पे आप outer space पे जाएगी तो वहां पे आपको पूरा detail में दिया रहेगा उनके white papers होते हैं white papers को भी आप जाके जो आप पर सकते हैं तो ये सारी जो है fact checks में आते हैं अच्छे से पूरा fact check कर लें और ये fact check आपको कप करना है fact check आपको करना है जब आपको offer हुआ है offer letter लेने के बार ने पहले से ये करके रखें मतलब आपको जब पता लगया कि आपको offer वहां से हो गया पस offer letter आपके पास आने वाला है जो तीन दिन में offer letter आ जाएगा तो उस बीच में आप अपना fact check जारी रखें और fact check जो है आपको offer letter आते तक जो है उससे ज्यादा नहीं कुलता है तो बेटर है आप fact check पहले से करके रखें ठीक है अप अप लोगों कोई ये चीच जो है समझ में आ गी हो ठीक है दोस्तो अब अगला होता है be thankful but don't say yes कहने का मतलब है कि अगर company ने आपको offer letter issue किया ठीक है they have given you an offer तो it's a very good thing ठीक है to have a good offer in तो उनका धन्यवाद जरूर कीजिए लेकिन yes मत बोले ठीक है don't say yes yes आपको अभी नहीं बोलना ठीक है अब इसी से related जो है अगला point आता है वो क्या है जैसे मैंने आपको गताया thankful रही है क्योंकि उन्होंने आपको आपका selection किया है लेकिन हा मत बोलिया offer letter के लिए अभी कि मैं आपकी company join करूगा उससे अच्छा है बे-truth उनको बोलिये कि देखे मैंने और गी interview दिये है मैं और गी interview का offer आने का बेट कर रहा हूँ तो जैसी वो offer आजाता है उसके बाद जो है I'll be able to give you the answer तो इसमें कहा रहेगा ना कि अगर आप truthful रहते हैं अपने जो सामने वाला को आप सच्चा ही बता जेते हैं तो उससे क्या आपकी respect जदा बढ़ जाती है उन लोगों के नजर में तो अगर लेसे आप इस company को join करते हैं तो आपकी एक अच्छी respect बनी रहेगी आप एंड इटिल help you in your career effort तो हमेशा be truthful जुट मत बुली अगला आता है do short analysis यह बहुत जादा ज़रूई है short analysis के बारे में मैं अगले slide में भी detail में बताँगा तो यहाँ पर जान लिए आपको short analysis करना पड़ेगा क्योंकि लिएसे आपके पास 5-6 company का offer letter आया है तो जब आप short analysis नहीं करेंगे fact check नहीं करेंगे तो आपको कैसे पता चलेगे कि आप कैसी company join करेंगा और कौन सी company join करेंगा तो सबसे अच्छा तरीका जह होए आपको short analysis कर लेना चाहिए और short analysis करने के बाद ही आपको company join करनी चाहिए then अगला आता है still have a good relationship देखिए यहाँ पर सबसे ज़्यादा गलती करते हैं वो यह है कि जब आपके पास multiple offer letter आजाते है offer letter आने के बाद लोग क्या करते हैं कि नहीं मुझे यह company join नहीं करने तो मैं क्यों यहाँ के HR का phone उठाऊ में को नहीं उठाना ऐसा मत किजिए ऐसे करने से आप क्या करने है जो आपका एक relation बना है जब लोग ने आपका interview लिया है उस company ने आपका interview लिया है आपको जोइन नहीं करना तो अगर वहाँ से call आता है उसके HR से call आता है call pick कीजिए और normal सा बूल दीजिए नहीं मैंने दूसरी जगा join कर लिया है I'm really sorry I'll not be able to join ठीक है कितना सा होलना है ठीक है उनका call hung up मत कीजिए उनको delay में मत रखिए ठीक है अब यहाँ पर मैंने sort analysis के बारे बता है यह hypothetical example है ठीक है इसके basis पर आप किसी भी कमप्टी का sort analysis कर सकते हैं और लेसे आपके पास 5-6 कमप्टी आई तो 5-6 कमप्टीों का जो है एक अठा sort analysis करके दिन उसके बाद आप कमप्टी को बगाईदा चूज कर सकते हैं तो सबसे पहला sort analysis का full form जा लेते हैं that is strength, weakness, opportunity and threat तो यह चार चीज़े होती है इनके basis पे चीज़े की जाएंगी तो सबसे पहले होता है strength तो strength को अगर माली जो कोई ex-company है मुझे उसका strength देखना है then उसके बाद मैं देखता है अच्छा weakness क्या क्या है उस company के यह तो strength हो गए तो weakness में अच्छा no work-life balance work-life balance नहीं है मतलब वहाँ पी क्या बोलते हैं काम बहुत जोरुस से ज़्यादा करवाया जाता है then late promotion नहीं है continue काम करवाया जा रहा है लेकिन promotion ही ते रहे तो obviously weakness में जा रहा है then opportunities क्या है learning के opportunity अच्छी कासी है वो उन्साइट विजिट देते हैं अगर आपको onsाइट भीज रहे हैं तो यह दोनों बहुत ही अच्छी opportunity है और उसके basis पे जो आगे का आप career पात बना सकते हैं last में हम threat देखते हैं तो threat में क्या रहा है high attrition rate अब high attrition rate है अच्छा खासा तो इन चारों चीजों को देखके आपको decide करना है कि आप कौन सी कम्टी और ऐसी प्रकार से जो है आप बाकी कम्टीयों का भी sort analysis कर सकते हैं जब sort analysis आप कर लेंगे उसके basis पे आपके पास एक proper data निकल के आजाएगा कि अच्छा ये कम्टीयों है जो मेरे लिए suitable रहेगी और मुझे इस कम्टीयों में जाना चाहिए तो फोग आप लोगों को sort analysis अच्छे से समझा गया होगा दोस्तों चले बागे बढ़ते है ये sample offer letter है जो कि मैंने अपने कुरानी वीडियो में भी दिखाया था तो इस प्रकार से जो है offer letter आपको दिखता है ठीक है तो इसी प्रकार से आपको एक normal offer letter मिलेगा और उसी को आपको accept करके दिन आओगा यहाँ पर मैं एक चीज जरूर बूलूँगा कि जब आपको offer letter मिलता है जैसे मैंने पहले वाले slide में बताया था कि आपको तुरन्त हान ही बोलना है कि हाँ मैं आपकी कंप्टी में आने के लिए तियार हूँ उनको बूले है मेरे को आप दो से तीन दीन का समय दीजे मैं दो से तीन दीन के अंदर आपको बताता हूँ तुरन्त हां मत बूलिए ठीक है उस बीच में आप अपना proper certain releases कर लिजे अच्छे से facts चे कर लिजे कंप्टी के देन उसके बाद आप हाँ बोलिए जैसे मैंने बताया कि बिल्कुल भी किसी का phone उठाई अगर HR का उपाल आता है जिस भी company को आपको जोइन नहीं करना है अब अगर उनका उपाल आता है डारेक्ली बोल दीजे देख देखिए मैं आपकी company जोइन नहीं कर सकता है क्योंकि मेरे को दूसरी company से अच्छा offer है मैं वहाँ जाना चाहता हूँ ठीक है दोस्तो तो आज से करता हूँ आज का वीडियो आप लोगों को पसंद रहा हुआ अगर पसंद रहा है तो अपने जादा जादा लोगों के सास कीजे और like करना मत भूलियेगा दोस्तो और बस आज करीछ इतना है था और मैं बहूंगे आप लोगों से अगली वडियो में तब तक क्लिया आपने ख्याल रगेगा धन्यवाद दोस्तो